ओम नमो शिवाय, हर हर महादेव। आइए सुनते हैं पुरुषोत्तम मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी की व्रत कथा। पुरुषोत्तम मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को परमा अथवा हरिवल्लभा एकादशी कहते हैं। इस दिन भक्ति पूर्वक नरोत्तम भगवान विष्णु की पूजा करने से दुर्लभ सिद्धियों की प्राप्ति होती है। धर्मराज युधिष्ठिर बोले, हे वासुदेव, आप कृपा करके मलमास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम, उसके व्रत की विधि तथा महात्म्य को विस्तार पूर्वक बतलाइए। श्री कृष्ण बोले, हे राजन, इस एकादशी का नाम परमा है। इस व्रत के प्रभाव से समस्त पाप नष्ट होकर लोक में सुख तथा अंत में मुक्ति मिलती है। शुक्ल पक्ष की एकादशी के समान इसकी विधि है। नरोत्तम भगवान का भक्तिपूर्वक पूजन इस एकादशी में करना चाहिए। इसके बारे में एक मनोहर कथा है जो कामपल्य नामक नगर में हुई, वह मैं तुमसे कहता हूँ। प्राचीन काल में कामपल्य नामक रमणीक नगर में सुमेधा नाम का एक अत्यंत धर्मात्मा ब्राह्मण रहता था। इसकी स्त्री भी अत्यंत पतिव्रता थी, परंतु दुर्भाग्यवश वे अत्यंत दरिद्र थे। अनेकों मनुष्यों से भिक्षा मांगने पर भी उनको भिक्षा नहीं मिलती थी। इस कारण भली प्रकार भोजन, वस्त्र और रहने के स्थान तक नहीं था। रूप व यौवन से संपन्न उनकी स्त्री अपने पति सहित अत्यंत कठिनता से जीवन निर्वाह किया करती थी। कई दिनों तक भी उपवास करना पड़ता था, परंतु उसकी पतिव्रता स्त्री स्वयं भूखी रहकर भी अतिथि सत्कार अवश्य करती और अपने मुख पर कभी मलिनता तक न आने देती। साथ ही अपने पति से कभी किसी वस्तु की याचना नहीं करती थी। भूख और गरीबी के कारण उसका शरीर दिन प्रतिदिन दुर्बल होता जा रहा था। अपनी स्त्री के दुर्बल शरीर एवं घर में अन्न का अभाव देखकर सुमेधा ब्राह्मण एक दिन अपनी स्त्री से कहने लगा, हे प्रिय, यदि मैं किसी श्रेष्ठ मनुष्य से धन माँगता हूँ तो मुझको कोई देता नहीं। मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ? बिना धन के घर के कार्य सिद्ध नहीं होते, अतः मुझको विदेश जाने की आज्ञा दो जिससे मैं धन प्राप्त कर सकूँ। मुझे कुछ प्रयत्न तो करना ही चाहिए, क्योंकि बिना उद्यम के कार्य की सिद्ध नहीं होती। हताश पति के दुख भरे वचन सुनकर ब्राह्मणी विनीत भाव से बोली, हे स्वामी, यदि मैं कोई विद्वान पंडित नहीं, फिर भी आपकी आज्ञा से कुछ कहना चाहती हूँ। पूर्व जन्म में जो मनुष्य विद्या धन और भूमि दान करते हैं, उन्हें इस जन्म में धन, विद्या, धन और भूमि मिलती है। यदि कोई पूर्व जन्म में दान नहीं करता तो भगवान उसे केवल अन्न ही देते हैं। मैं आपका वियोग नहीं सह सकती। पति रहित स्त्री की संसार में माता पिता, भ्राता, ससुर संबंधी आदि सभी निंदा करते, इसलिए आपको यहीं पर रहना चाहिए। अपनी स्त्री के ऐसे वचन सुनकर वह ब्राह्मण परदेश नहीं गया और कामपल्य नगरी में ही दिन काटने लगा। कुछ समय के पश्चात कौंडिन्य मुनि कामपल्य नगरी में पधारे। उनको आता देखकर सुमेधा और उनकी पत्नी ने ऋषि कौंडिन्य को प्रणाम किया और कहा, हम आज धन्य, आज हमारा जीवन आपके दर्शन मात्र से ही सफल हुआ। तथा उनको अपने घर लाकर आसन तथा भोजन दिया। भोजन के पश्चात उस पतिव्रता स्त्री ने मुनि से पूछा, हे मुनि, आप मुझे दरिद्रता का नाश करने का उपाय बतलाएं। मैंने अपने पति को परदेश में धन कमाने जाने से रोका है। मेरे भाग्य में आप आ गए हैं। मुझे पूर्ण विश्वास कि अब हमारी दरिद्रता दूर हो जाएगी। आप हमें दरिद्रता मिटाने वाले किसी व्रत के बारे में बताइए। कौंडिन्य को ब्राह्मण दंपति पर दया आ गई और वह बोले, हे देवी, मल मास के कृष्ण पक्ष की परमा एकादशी के व्रत से समस्त पाप, दुख, दरिद्र आदि नष्ट हो जाते हैं।
जो मनुष्य इसका व्रत करता है वह धनवान हो जाता है। जो इस व्रत में नृत्य गायन और भजन कीर्तन सहित रात्रि जागरण करना चाहिए। कुबेर को महादेव जी ने इस व्रत के कारण धनाधिपति बना दिया था। इस व्रत के प्रभाव से सत्यवती राजा हरिश्चंद्र को पुत्र, स्त्री और राज्य प्राप्त हुआ था। तत्पश्चात मुनि ने उसको एकादशी के व्रत की समस्त विधि बतलाई। मुनि ने व्रत का विधान बतलाने के बाद कहा, हे ब्राह्मणी, पंचरात्रि इस व्रत इससे भी अधिक उत्तम है। परमा एकादशी के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से निवृत्त होकर विधि पूर्वक पंचरात्रि व्रत प्रारंभ किया जाता है। जो मनुष्य पाँच दिन तक निर्जल व्रत करते हैं वे अपने माता पिता स्त्री स्वर्ग लोक को जाते हैं। जो पाँच दिन तक संध्या को केवल एक समय भोजन करते हैं वे स्वर्ग को जाते हैं। जो मनुष्य स्नान करके पाँच दिन ब्राह्मणों को भोजन कराते हैं वे समस्त संसार को भोजन कराने का फल मिलता है। इस व्रत में घोड़े का दान करता है उन्हें तीनों लोगों को दान करने का फल मिलता है। जो मनुष्य उत्तम ब्राह्मण को तिल सहित दान करते हैं वे तिल की संख्या के बराबर विष्णु लोक में रहते हैं। जो घी का पात्र दान करते वे सूर्यलोक को जाते हैं। जो पाँच दिन तक ब्रह्मचर्य पूर्वक रहते हैं वे देवांगनाओं के साथ स्वर्ग में भोग करते हैं। पवित्र, तुम अपने पति के साथ इस व्रत को करो, इससे तुम्हें पर्याप्त धन और सिद्धि प्राप्त होगी और अंत में पति सहित स्वर्ग को जाओगी। कौंडिन्य मुनि के कहे अनुसार ब्राह्मण दंपति ने पांच दिन परमा एकादशी का व्रत किया। वह समाप्त होने पर उसने देखा कि एक राजकुमार अपने सेवकों सहित उसके सामने खड़े हैं। राजकुमार ने ब्रह्मा की प्रेरणा से एक सुंदर नवीन मकान जो कि सब वस्तु से सजा हुआ था रहने के लिए उन्हें दिया। साथ ही राजकुमार आजीविका के लिए ग्राम देकर अपने महल को चले गए। वे दोनों इस व्रत के प्रभाव से अपनी संतानों सहित अनंत सुख भोग कर अंत में स्वर्गलोक को प्राप्त हुए। जो मनुष्य परमा एकादशी का व्रत करता है उसे समस्त तीर्थों में दान आदि का फल मिलता है। जिस प्रकार संसार में दो पैरों वालों में ब्राह्मण, चार पैरों वालों में गौ, देवताओं में इंद्राज श्रेष्ठ है, उसी प्रकार महीनों में अधिक लौंद मास उत्तम है। इस महीने में पंचरात्रि व्रत अत्यंत पुण्य देने वाला। इस महीने में पद्मिनी और परमा दोनों ही एकादशियां श्रेष्ठ हैं। उनके व्रत से समस्त पाप क्षीण हो जाते हैं। दुर्बल मनुष्य को भी कम से कम एक व्रत अवश्य करना चाहिए। जो मनुष्य अधिक मास स्नान तथा एकादशी को व्रत नहीं करते उन्हें आत्मघात का पाप लगता है। ये मनुष्य उन बड़े पुण्यों से मिलती है, इसलिए मनुष्य को सभी एकादशी को व्रत अवश्य करने चाहिए। इस संवाद का उपसंहार करते हुए भगवान श्री कृष्ण का, हे धर्मराज युधिष्ठिर, जो आपने पूछा था सो मैंने आपको बतला दिया। अब आप इसका व्रत भक्तिपूर्वक कीजिए। जो अधिक मास लौंद की एकादशी तथा शिवरात्रि का व्रत करते हैं वे स्वर्ग में इंद्र के समान भोगों को भोगते हुए तीनों लोकों में बंदित होकर विष्णुलोक को जाते हैं। जो भी भक्त इस व्रत को करता है या जो इस कथा को पढ़ता है, सुनने मात्र से ही उसके सारे पापों का नाश हो जाता है। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।